गुद्बॉर्णी स्टुडेंट, वेल्कम तो क्लाफ सार्ड और और सब्जेक्टिट मैथ। टुडे स्टार्ट, एक्सराइज 4.6 एड वीडियो नमबर 44, 4.6 एक्सराइज आपकी है बड्स, प्रॉब्लम, फॉलिफल बन, फॉलिफल बन करने के पहले जो कोशन है, हम पहले 487 बॉक्स on Monday, एक किताब विकरेता है, जो कि एक दिन मतलब फॉमबार के दिन कितनी बॉक्स सेल करता है, बेचता है, 487, he fold 372 बॉक्स on Tuesday, और Tuesday के दिन, मंगलवार के दिन, वो 372 बॉक्स को fold करता है, how many more books the bookfeller fold on Monday than Tuesday, अब हमसे पूछ रहा है कि आपको बताना है, कि मंडे के दिन, वे बॉक्स बॉक्स कितनी जादा बॉक्स सेल कर देता है, बेच देता है, मंगलवार के दिन के पिक्षा, मतलब जो मंडे का दे है, मंडे के दिन को, वो कितनी जादा बॉक्स, ट्यूस्टे क कंपेर में जादा, क्या कर देता है, सेल्स कर देता है, तो हम अपला कोसर देखेंगे, स्वालिंसन, स्वालिंसन गया है, हमने, आप बॉक्स सेलर, फोल्ड, एक बॉक्स पेलर फोल्ड जो दिक रेता है, जो चिताब को दिक रेता है, वो कितनी करता है, 485 बॉक्स को मंदे की दिनी ओके और 372 बुक्स फोल्ड करता है तुब्टे के लिए 487 तरके हमने माइस किये 372 तो बारा आंसर आया 150 बुक्स आई रिपीट अगेर आपको फेला फोल्ड 487 बुक्स अन बंदे और 372 बुक्स अन तुब्टे मंदे के जिती बुक्स फेल्स होती थी उसमें हमने जो 250 बुक्स फेल्स होती थी उनको किया माइस तुब्टे हमारा आपसर आया 115 बुक्स 115 बुक्स more दी बुक्स फेला फोल्ड ऑन मंदे रैंट्यू से मतलब 101 फोल्ड 15 बुक्स वो बंगलवार के पिछा मंदे के दिल जादा से कर देता था बेज देता था अब है आपका फॉल्यूसर सेकेंड फॉल्यूसर सेकेंड करने के पहले कोफ़न हम रिपीट करेंगे यह है आपकी बुक्स और बुक्स का यह रहा कोफ़न दी फॉम ऑफ टू नमबर एच 565 बन ऑफ देम एच 245 फाइंड दी अधर नमबर यह बोल रहे हैं जो दो नमबर हैं उनको सम करने पर प्लफ करने पर 565 आता है उन में से जो एक नमबर है वो टू है 245 है तो आपको क्या निकालना है फैकंड नमबर फाइंड आउट करना है यह है आपका सॉल्इूशन सेकंड फ़ं ओ आफ टू नमबर कितना था 565 तो 5 of 2 number is 555 फर्स्ट नमबर फर्स्ट नमबर आपका कितना था फर्स्ट नमबर is 245 हमारे पाफ पे दो नमबरों का जो योग था प्लफ करने पर जो नमबर आना था वो भी है और उनमें पर जो फर्स्ट नमबर है वे भी हमें दिया हुआ है कोफन में माइनस कर देंगे तो हमने क्या किया 555 माइनस 245 दैन आंसर आया हमारा 320 तो 328 सेकेंड नमबर अगर हम 320 में प्लस करेंगे 245 तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा 565 आई रिपीट अगें सम उफ तू नमबर एग 555 फर्स नमबर है 245 दैन सेकेंड नमबर निकालने के लिए हमने क्या किया 565 माइनस 245 तो आपका आंसर आया 320 तो 320 एग सेकेंड नमबर देखिया अब मैं आपको करवारी हूँ फॉल्यूफन थर्ड और फॉल्यूफन थर्ड है आपका ये वाला करवारी हूँ पहले मैंने आपको ए करवाया था फिर देन सी करवाया था अब नेक्सटर दी अब आपको आपको फाइंड आउट करना है कि नमबर वाइस कितने होंगे तो 876 में पहरे जाओ हम 383 माइनफ कर देंगे तो जो एवाउंट आएगा होतने होंगे हमारे वाइस और दी के बाद जो मैं आपको नेक्स करवाने वाली हूँ उसकी वर्ट प्रॉब्लम भी देख दीजिए दी के बाद में आपको करवा दे हूँ जे दे आर 672 पैंस और पैंस इनफ एक दुकान है जिसमें 672 पैंस और पैंस है और यह भम से पूछ रहे हैं कि अगर 672 पैंस में से 248 पैंस होंगी तो पैंस कितने होगे तो इसमें भी हमें क्या करना है माइनस करना है अब मैं आपको ब्लाइक बोर्ट पे सॉल्यूसन सुम्जाओंगे ओके सॉल्यूसन खट जो कि मैंने बताया तो सकते पहले हमने लिखा नंबर ओफ इस्टूडेंट तो नंबर ओफ इस्टूडेंट आपके कितने है एट हंडेट सैवंटी सिक्स फिर है आपके नंबर ओफ गर्फ नंबर ओफ गर्फ है 383 और हमें फाइंड आउट करना है कि बॉइस कितने हैं नंबर ओफ बॉइस फाइंड आउट करता है फाइंड आउट आउट करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे नंबर ओफ पैंड आउट करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे आउट का जो अमाउंट है उसको हम माइनस कर देंगे तो 672 माइनस 248 तो माइनस करने पाइंड आउट कितना है आपका 424 तो नंबर ओफ पैंड से आपके 424 देखें यह है अब आपका के वाला आउट ओफ 728 बुक्स इन दी लाइब्रेरी जो बुक्स थी लाइब्रेरी में पुस्त काले में जो बुक्स की नंबर ती जो फंक्या थी वो थी 728 एक में फे 325 बुक्स क्या होगी लेंट आउट होगी अब पूछाएं कि जो लाइब्रेरी है उसमें प्रेजांट में कितनी बुक्स है तो सॉली फंस सबसे पहले हमने लिखा 728 बुक्स इन दी लाइब्रेरी जो लाइब्रेरी थी उसमें टोडल बुक्स कितनी थी 728 528 बुक्स में फे 327 बुक्स क्या होगी लेंट आउट होगी अब हमें क्या करना था बताना था कि प्रेजांट में कितनी बुक्स है लाइब्रेरी में तो 728-327 और जब आप 728 में फे-327 तो आपका आंसर आएगा 401 तो 401 बुक्स आर इस तेल इन दी लाइब्रेरी